हाय एवरीवन, आज के सेशन में आप सभी का स्वागत है। Welcome to SVAROOP ACADEMY. आज हम लोग बहुत ही महत्वपूर्ण अपडेट पर यहाँ पर चर्चा करने वाले हैं और वह है झारखंड में जो छब्बीस हजार सहायक आचार्य शिक्षकों की नियुक्ति प्राथमिक विद्यालयों में की जा रही है वन टू फाइव और सिक्स टू एट लेवल के लिए। तो आपको पता होगा कि कुछ दिन पहले हमने वीडियो के माध्यम से आपको बताया भी था कि जो परीक्षा की नियुक्ति होने वाली है उसमें उसके नियमावली में ही संशोधन किया गया शिक्षा विभाग के द्वारा, और वो चीज़ें इस बार जो छब्बीस हजार जो नियुक्ति हो रही है उसमें वो लागू भी होगा। और उसके रिगार्डिंग जेएसएससी ने जो ऑफिशियल अपडेट था और न्यू एडवर्टाइजमेंट था वो भी जारी कर दिया, जो हमने आपके साथ चर्चा भी किया था। अब चूंकि ये जो नियुक्ति है दो स्तर पर हो रही है, दो लेवल पर, वन टू फाइव लेवल पर और एक सिक्स टू एट पर। तो जो वन टू फाइव है उसमें ऐसे तो हमने कंबाइंड वीडियो में जो जेएसएससी ने नया एडवर्टाइजमेंट जो जारी किया उसमें हम हर चीज डिस्कस कर चुके हैं। आज हम लोग यहाँ पर वन टू फाइव स्पेसिफिक जो इसका क्वालिफिकेशन है, जो इसका पैटर्न रहेगा एग्जामिनेशन का, जो सिलेबस रहेगा और कुछ अन्य कंडीशन जैसे एग्जामिनेशन में कौन-कौन से पेपर होंगे, कौन सा कंपलसरी पेपर होगा और कौन सा इसमें आपका क्वालिफाइंग पेपर होगा, निगेटिव मार्किंग होगा या नहीं होगा, या फिर अन्य जितने भी अपडेट हैं उन सभी पर हम लोग आज की इस वीडियो में विस्तार से चर्चा करेंगे। तो चलिए हम लोग वीडियो को शुरू करते हैं। जितने भी छात्र हमारे चैनल पर नए हैं, जिन्होंने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है, सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को प्रेस कर दीजिए, जिससे कि आने वाले न्यू वीडियोस की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहेगी। साथ ही इस वीडियो को लाइक और शेयर जरूर कीजिएगा। और जो भी छात्र आने वाले सहायक आचार्य परीक्षा के लिए संपूर्ण तैयारी करना चाहते हैं तो उसके लिए अभी मिनिमम फीस पर आप संपूर्ण तैयारी यहाँ पर कर सकते हैं, जिसमें आप देख सकते हैं अभी आप स्पेशल ऑफर में ज्वाइन करते हैं तो वन टू फाइव के लिए मात्र जो अभी आपको लग रहा है सत्रह सौ रुपया, वन थाउजेंड सेवन हंड्रेड, और सिक्स टू एट में कोई भी आपका विषय में आप ज्वाइन करते हैं तो आपका मात्र पाँच हज़ार दो सौ रुपया आपको पड़ेगा। इसमें आपको लाइव क्लास हो गया, रिकॉर्डिंग हो गया, सारे NOTES हो गए, टेस्ट हो गए, सारी चीज़ें कंप्लीट आपको मिलेगी। और ये जो कोर्सेज रहेगा आपको हर चीज़ हमारे एप्लीकेशन पर स्वरूप लर्निंग ऐप पर उपलब्ध होगा। कोर्स को ज्वाइन कैसे करना है तो उसके लिए हमारा जो स्वरूप लर्निंग ऐप है इसे गूगल प्ले स्टोर से डाउनलोड करना है और स्टोर में जाकर कोर्सेज आप परचेज कर सकते हैं, या फिर डायरेक्ट आप इस नंबर पर कांटेक्ट करके seven double zero four five seven nine seven eight zero पर आप अपना एडमिशन करा सकते हैं। इसमें अपना नाम और जिस कोर्स को आपको ज्वाइन करना है अपना डिटेल भेज दीजिए, आपको वहां पर पेमेंट मोड और रजिस्ट्रेशन का लिंक भेज दिया जाएगा। उसके बाद आपका एडमिशन हो जाएगा और आप क्लासेस ज्वाइन कर सकते हैं।
इसके अलावा जो छात्र है सिर्फ वन टू फाइव के लिए, जैसा कि हमने बताया, मात्र इसके लिए सेवनटीन हंड्रेड लग रहे हैं। चलिए सबसे पहले जो वन टू फाइव का जो नियुक्ति हो रही है, जो सहायक आचार्य परीक्षा, इसमें दो लेवल पर नियुक्ति हो रही है, वन टू फाइव के लिए और सिक्स टू एट के लिए। तो वन टू फाइव लेवल पर जो नियुक्ति हो रही है, आज इसी पर हम लोग विस्तार से चर्चा करेंगे। और वो भी जो है, जो न्यू पैटर्न है, जो सिलेबस है, जो न्यू रूल है, अमेंडमेंट जो रूल था, उसके आधार पर जो भी अपडेट है उन सभी पर हम विस्तार से चर्चा करेंगे। सबसे पहले इसमें हम लोग देखते हैं जो इसका क्वालिफिकेशन है। क्वालिफिकेशन ऐसे हमने पिछले क्लास में भी बताया था। क्वालिफिकेशन इसमें क्या चाहिए, मिनिमम क्वालिफिकेशन आपको पता है कि इसमें आपका जो आप जो भी डिग्री होल्डर हैं या फिर मतलब कि या फिर जो मिनिमम आप जो भी आप क्वालिफाई किए हैं या द्वितीय डिप्लोमा किए हैं, टेन प्लस टू है या फिर कोई भी है, उसके साथ या तो आपको JTET चाहिए, अगर JTET पास नहीं है तो सीटेट चाहिए, अगर सीटेट भी पास नहीं है तो टेट पास होने चाहिए कम से कम। दूसरे स्टेट के कैंडिडेट हैं तो सीटेट और टेट यहां पर मान्य नहीं होगा, सिर्फ JTET मान्य होगा। सीटेट और टेट सिर्फ झारखंड के जो स्थानीय निवासी हैं सिर्फ उन्हीं पर लागू होगा। न्यू रूल आया था तो उसमें आपने आपको बताया था कि बीएड वाले वन टू फाइव के लिए एलिजिबल नहीं होंगे। सुप्रीम कोर्ट ने भी इसके रिगार्डिंग जारी किया था कि डीएलएड हो गया या बीएससी डिप्लोमा हो गया, वही छात्र जो है सिर्फ वन टू फाइव के लिए जो है एलिजिबल होंगे। वही चीज यहां पर भी दिया हुआ है। इसमें एक और एक चीज और नया चीज जोड़ा गया था। पहला तो बीएड वाले एलिजिबल नहीं है, दूसरा चीज नया चीज जोड़ा गया न्यू रूल में कि पांच प्रतिशत का छूट मिलेगा जो छात्र एसटी के हैं या फिर एससी के हैं या ओबीसी है, बीसी वन या बीसी टू या ईडब्ल्यूएस है, तो उनको पांच प्रतिशत छूट। एजुकेशनल क्वालिफिकेशन जैसे यहाँ पर 45% मांगा है तो इनके लिए पाँच परसेंट और छूट मिलेगा, कहीं फिफ्टी परसेंट मांगा है तो पाँच परसेंट और छूट मिलेगा, तो ये छूट दिया जाएगा। अगर कोई छात्र आदिम जनजाति का तो उनके लिए सात परसेंट छूट था। ये दो रूल जो है नया जोड़ा गया था और क्वालिफिकेशन में आपका ये यहाँ पर मेंशन किया हुआ है। बहुत सारे छात्र यहाँ पर प्रश्न पूछते हैं कि सर की हम इस बार सीटेट पास हैं। यहाँ पर देखिएगा ये सारे क्वालिफिकेशन के साथ आपके पास जो वन टू फाइव लेवल का झारखंड में जो JTET हुआ है वो पास होना चाहिए। अगर ये पास नहीं है तो झारखंड राज्य के जो अगर निवासी अगर आप हैं और JTET पास नहीं है, लेकिन अगर आप सीटेट पास हैं या दूसरे राज्य के टेट भी पास है तो आप फॉर्म भर सकते हैं।
इसमें बहुत सारे छात्र का एक प्रश्न होता है कि सर कि हम झारखंड के निवासी नहीं हैं, झारखंड निवासी नहीं हैं तो क्या फॉर्म भर सकते हैं? तो उसका उत्तर होगा यस, भर सकते हैं। किस बेसिस पर? तो सिर्फ और सिर्फ अगर आप JTET पास हैं तो ही फॉर्म भर सकते हैं, अदरवाइज आप सीटेट और टेट आधार पर फॉर्म नहीं भर सकते हैं। अगर कोई राजस्थान का लड़का या फिर दूसरे स्टेट का लड़का है या कोई भी छात्र है तो अगर वो फॉर्म भरना चाहता है तो उनको झारखंड का JTET पास होना कंपलसरी है। सीटेट या TET पास के आधार पर आप झारखंड के सहायक आचार्य फॉर्म नहीं भर सकते हैं। कुछ छात्र इसमें यह भी कंफ्यूज करते हैं कि सर कि हम पास हैं, TET पास हैं, झारखंड के ही हैं लेकिन TET पास हैं, तो स्टेट स्टेट पास हैं तो क्या हम फॉर्म भर सकते हैं? ध्यान रखिएगा, लेवल वही होना चाहिए जिस लेवल में आप अप्लाई करना चाहते हैं। अभी जैसे कि बिहार में आयोजित हुआ था तो बहुत सारे छात्र उसमें नाइन टेंथ पास किए, इलेवन ट्वेल्थ में पास किए, सिक्स टू एट में पास किए। सिक्स टू एट तो अभी हुआ ही नहीं बिहार में, बिहार में होना था। तो क्या नाइन टेंथ का छात्र जो स्टेट पास है या इलेवन ट्वेल्थ पास है तो क्या वो फॉर्म भर सकता है वन टू फाइव के लिए झारखंड में या फिर सिक्स टू एट के लिए? हम तो TET पास है, इस आधार पर तो कह सकते हैं, तो बिल्कुल नहीं भर सकते हैं। आप जिस लेवल में पास कीजिएगा उसी लेवल में फॉर्म भरना है, वरना कोई छात्र नाइन टेन में पास किया तो हम वन टू फाइव में भर सकते हैं, तो ऐसा कैसे होगा? या फिर इलेवन ट्वेल्थ का छात्र सिक्स टू एट में भर सकता है, कैसे होगा? वो पॉसिबिलिटीज कभी भी नहीं है। बहुत सारे छात्र तो इस आधार पर फॉर्म ही भर दिए हैं। तो ये बिल्कुल गलत फहमी आपके मन में नहीं होनी चाहिए, क्लियर रखिए। जिस लेवल के आप चाहे JTET भी पास हो तो JTET अगर वन टू फाइव पास है तो वन टू फाइव में ही भर सकते हैं। JTET अगर सिक्स टू एट में पास है और तो आप वन टू फाइव में नहीं भर सकते, ऐसा थोड़े होगा। या फिर सीटेट में भी यही लागू होगा, टेट में भी यही लागू होगा, ये चीज ध्यान रखिएगा। नाइन टेन पास है तो ऐसा नहीं कि आप वन टू फाइव या सिक्स टू एट में भर सकते हैं, ऐसा कभी भी गलती मत कीजिएगा, वरना आप डिस्क्वालीफाई तो पहले से ही हैं। वही चीज यहाँ पर लिखा हुआ भी है कि सिद्धांतों के अधीन झारखंड सरकार द्वारा वन टू फाइव लेवल के लिए आयोजित शिक्षक पात्रता परीक्षा उत्तीर्ण किया हो वन टू फाइव के लिए, या सीटेट आप वन टू फाइव के लिए एलिजिबल हो, या फिर दूसरे राज्य के TET पास किए हो तो वन टू फाइव के लिए ही पास किए हो। ऐसा नहीं कि आप इलेवन ट्वेल्थ पास किए, नाइन टेन पास किए और उस आधार पर आप फॉर्म भर दिए, तो ये आप डिस्क्वालीफाई कर जाइएगा सीधा से। तो ये क्वालिफिकेशन के रिगार्डिंग हमने सारा चीज अपडेट यहाँ पर दे दिया है, इस चीज को ध्यान में रखिएगा। कुछ छात्र अपना सीटेट का स्कोर बताते हैं, सर कि मेरा सीटेट में स्कोर 90 है या फिर 80 है, 85 है, 82 है, क्या हम फॉर्म भर सकते हैं? ध्यान रखिए यहाँ पर कोई स्कोर आपसे नहीं मांगा गया है कि सीटेट में आपका इतना परसेंट होना ही चाहिए तभी फॉर्म भर सकते हैं। सिर्फ सीटेट में आप पास हैं, आपके पास पास डिस्क्वालीफाई, जैसे कि हर एग्जाम जो होता है ना, जैसे सीटेट हुआ तो उसका अपने कट ऑफ मार्क्स होता है, तो कट ऑफ मार्क्स से अगर आपका एबव मार्क्स है उसके बराबर या उससे ज्यादा मार्क्स है तो आप बिल्कुल पास हैं, तो पास है तो बिल्कुल फॉर्म भर सकते हैं। तो इसमें आप कोई किंतु परंतु मत रखिएगा, नहीं कि मेरा इतना स्कोर है तो क्या फॉर्म भर सकते हैं, बिल्कुल भर सकते हैं, क्योंकि ये यहाँ आपसे परसेंटेज नहीं मांगा जा रहा है कि सीटेट में इतना परसेंट होना चाहिए, इतना अंक होना चाहिए तभी फॉर्म भर सकते हैं। सिर्फ आप क्वालिफाई किए हो फॉर्म भर सकते हैं। अब ये कैसे पता चलेगा कि आप क्वालिफाई है? तो जो सर्टिफिकेट आपको मिलेगा तो उसमें सीधा मेंशन रहता है कि आप क्वालिफाई है डिस्क्वालीफाई है। जो कट ऑफ होता है उसके आधार पर भी हम देख सकते हैं कि हाँ मेरा कितना अंक है, कितना कट ऑफ गया है, तो क्वालिफाई है तो बिल्कुल फॉर्म भर सकते हैं, इसमें कोई किंतु परंतु नहीं है। अगर इस बार का सीटेट जो छात्र दिए और वो पास हैं तो बिल्कुल इस बार का फॉर्म आप भर सकते हैं। अब बहुत सारे छात्र इस पर पूछेंगे सर कि इसका फॉर्म कब तक आएगा, तो जेएसएससी में अभी थोड़ा बहुत इधर उधर चल रहा है मामला, तो जैसे ही परिस्थिति जो है अस्थाई होती है, क्योंकि अभी अस्थाई नहीं है, जे, जो जेएसएससी के अध्यक्ष है वो भी इस्तीफा दे चुके हैं। तो अभी जैसे देखिए हर चीज़ सरकार भी उधर देखिए डगमगा चुकी है, नई सरकार मतलब नई मुख्यमंत्री भी बने हैं, बहुत सारी चीज़ें इलेक्शन वगैरह हैं, तो चीज़ें जब तक अस्थाई नहीं होती है तब तक कभी बहुत सारी चीज़ें कहना मुश्किल है। लेकिन हाँ एग्जाम तो होगा ही, आज न कल तो होगा ही। हाँ हो सकता है कि कुछ दिन पंद्रह बीस दिन या फिर मतलब अगले महीने तक जो है इसका फॉर्म जो है आ सकता है। क्वालिफिकेशन के रिगार्डिंग बता दिया है। एक चीज़ और ध्यान रखिएगा कि जो छात्र सीटेट के आधार पर और टेट के आधार पर फॉर्म भरेंगे, और ये सिर्फ झारखंड के स्थानीय निवासी ही कर सकते हैं, ऐसा अदर स्टेट वाले नहीं कर सकते हैं। तो जो छात्र इस आधार पर फॉर्म भरेंगे तो आने वाले तीन सालों के अंदर अगर झारखंड सरकार JTET आयोजित करती है तो उसे आपको पास करना अनिवार्य होगा। अगर पास नहीं करते हैं तो डिस्क्वालीफाई कर जाइएगा। अगर झारखंड सरकार एग्जाम नहीं ले पाती है JTET तो ये नियम ही लागू नहीं होगा आप पर तीन साल के अंदर। अब चलिए आगे आते हैं कुछ अन्य बातों को, जैसे कि हम फॉर्म भर सकते हैं या फिर नहीं, मेरे पास वो क्वालिफिकेशन में अभी आया नहीं है या फिर आएगा तो क्या है, अपीयरिंग वाले भर सकते हैं या फिर नहीं। जिनके पास सर्टिफिकेट तो तो हंड्रेड परसेंट भर सकते हैं, उनको कोई दिक्कत नहीं है। कुछ छात्र बोलते हैं सर कि हम अपीयरिंग है या फिर सीटेट का भी स्कोर कार्ड नहीं आया है, रिजल्ट नहीं आया है, या फिर आ, कोई अन्य डिप्लोमा कोर्स कर रहे हैं उसका भी कंप्लीट नहीं हुआ है, तो क्या करें। तो ध्यान रखिएगा इसमें रेफरेंस डेट माना गया है लास्ट डेट को। जैसे कि फॉर्म भरने के भी तिथि आएगी, डेट आएगा। मान लीजिए लिखा जाता है कि 30 मार्च तक फॉर्म भरे जाएंगे, 30 मार्च तक फॉर्म भरे जाएंगे, तो 30 मार्च तक आपके पास सारा क्वालिफिकेशन होना चाहिए, तो फॉर्म भरने के लिए एलिजिबल है। तो रेफरेंस डेट माना गया है, आवेदन देने की अंतिम तिथि को रेफरेंस डेट माना गया है। 30 मार्च फॉर्म भरने की अंतिम तिथि थी, तो इस दिन तक अगर आपका सारा रिजल्ट आपके पास है तो फॉर्म आप भर सकते हैं। क्लियर है। दूसरा यहाँ पर नियम है, वही हमने बताया कि शैक्षणिक योग्यता में पांच प्रतिशत का छूट दिया जा रहा है, जो पिछला नियमावली में या फिर पिछला वैकेंसी में नहीं था। तीसरा यहाँ पर कि जिस विषय में आप जिस विषय समूह में पास हुए हैं उसी विषय, जैसे वन टू फाइव में पास है तो वन टू फाइव में ही भर सकते हैं, सिक्स टू एट में पास है तो सिक्स टू एट में भर सकते हैं, नाइन टेंथ वाले वन टू फाइव या सिक्स टू एट में नहीं भर सकते हैं, ये चीज ध्यान रखिएगा। अगर आप साइंस और मैथ के शिक्षक हैं तो आप साइंस और मैथ में ही भर सकते हैं, ना कि SST में भर सकते हैं, ये चीज ध्यान रखिएगा।
अब चलिए हम लोग सिलेबस पे आते हैं, सिलेबस और पैटर्न। तो सबसे पहला प्रश्न आपके मन में उठेगा कि सर कि सिलेबस चेंज हुआ है, पहले जो सिलेबस था सिलेबस चेंज हुआ है, तो इसका उत्तर होगा नहीं। मतलब कि जो पिछले साल फॉर्म भरने वक्त जो सिलेबस बनाया गया था आयोग के द्वारा, वही सेम सिलेबस अभी भी है, तो वही सेम सिलेबस रहेगा, उसमें कोई चेंज नहीं किया गया है, ना पैटर्न में कुछ चेंजेस किया गया है, सेम रहेगा, सेम रहेगा। अब सिलेबस इसमें क्या है उसको हम लोग समझते हैं। तो सबसे पहले तो आपको बता दें वन टू फाइव का जो एग्जाम होगा इसमें एक दिन में ये परीक्षा लेने की बात कही गई है। एक पाली में तीन पेपर परीक्षा ली जाएगी, एक पाली की ये तीन पेपर की परीक्षा होगी। इसमें पेपर वन जो होगा एक मातृभाषा होगा, मातृभाषा जो होगा आपका इसमें क्वालिफाइंग पेपर होगा। मातृभाषा में देखिएगा तो आपका हिंदी रहेगा, अंग्रेजी रहेगा, उर्दू रहेगा, पंचपरगिया रहेगा, नागपुरी रहेगा, खोरठा रहेगा। इसमें से आप कोई एक अपना रख सकते हैं। अभी मातृभाषा कैसे तय होगा, तो आप जो जिस लेवल में अपने मैट्रिक स्तर तक पढ़ाई किया होगा, जैसे कि बहुत सारे छात्र हिंदी में पढ़ाई करते हैं, कोई छात्र इंग्लिश में पढ़ाई करते हैं, तो वहाँ पर लैंग्वेज मेंशन रहता है, तो उसी आधार को यहाँ पर लेकर आप फॉर्म भर दीजिए, कोई दिक्कत नहीं है। बहुत सारे छात्र बोलेंगे सर कि हम पिछला बार फॉर्म भरे थे तो हमने ये लैंग्वेज ले लिया, ये लैंग्वेज लिया है, तो उससे कोई दिक्कत उतना तो ज़्यादा मायने नहीं रखता है, लेकिन हाँ आपके लिए ज़्यादा सही रहेगा कि आप अपना मातृभाषा ही रखें तो ज़्यादा सही रहेगा। बहुत सारे छात्र संस्कृत भी रखते हैं, बहुत सारे छात्र उर्दू भी रखते हैं, तो बिल्कुल आप उसमें रख सकते हैं और इसमें टेंशन लेने वाली बात नहीं है। ये क्वालिफाइंग पेपर होता है, इसमें ये सौ अंक की परीक्षा होगी, सौ प्रश्न रहेंगे, दो घंटे की परीक्षा होती है। और इसमें लेकिन ध्यान रखिए क्वालिफाइंग पेपर है तो कम से कम थर्टी परसेंट लाना अनिवार्य होगा। क्वालिफाइंग पेपर का मतलब ये होता है इस पेपर की तो परीक्षा होगी, इसमें आपको पास भी करना है, लेकिन फाइनल मेरिट लिस्ट जो बनेगा, फाइनल मेरिट लिस्ट का मतलब कि आप जॉब के लिए एलिजिबल है या फिर नहीं है, कि इस कहाँ पर आप अपॉइंटमेंट किया जाएगा, तो उसके लिए इसका अंक नहीं जोड़ा जाएगा, पेपर वन के अंक नहीं जोड़े जाते फाइनल मेरिट लिस्ट में। अब आते हैं पेपर टू। अब इसका सिलेबस में बहुत सारे छात्र पूछते हैं, ध्यान रखिएगा इसका आयोग ने सिलेबस जारी नहीं किया है कि नागपुरी है तो नागपुरी का सिलेबस जारी करते, हिंदी है तो हिंदी का जारी नहीं किया गया है। इसमें आगे हम बताएंगे, यहाँ पर सीधा लिखा हुआ है देखिएगा तो कि पेपर वन के अंतर्गत माध्यमिक परीक्षा के अनुरूप मातृभाषा झारखंड अधिविद्य परिषद द्वारा अनुमोदित पाठ्यक्रम के आधार पर प्रश्न पूछे जाएंगे।
मतलब कि झारखंड में जो जैक है, झारखंड एकेडमिक काउंसिल, उसके आधार पर जो मैट्रिक स्तरीय, माध्यमिक स्तरीय जो लेवल होता है कि जैसे कि आप अपनी मातृभाषा का ज्ञान, जैसे कि आप अनुच्छेद वगैरह पढ़कर उत्तर दे सकते हैं, पैसेज रहेगा, पैसेज पढ़ के आप उत्तर दे दे आसानी से, ग्रामर कुछ रहेगा, तो मुख्य रूप से इसमें ग्रामर और पैसेज ही रहता है। जैसे कि आप जेएसएससी की परीक्षाएं देते होंगे तो उसमें देखिएगा पेपर वन एक होता है, समान हिंदी और समान अंग्रेजी, तो उसमें क्या रहता है, पैसेज रहता है, ग्रामर रहता है, वहीं से मिलाकर प्रश्न जो है पूछे जाते हैं, वही चीज़ भी है। तो इसका सिलेबस आपको नहीं मिलेगा। आप इसके लिए जैसे हिंदी लेते हैं तो हिंदी का कोई सामान्य बुक ले लीजिए, सामान्य हिंदी करके बुक आता है, उसमें पैसेज रहेगा और व्याकरण रहेगा, उसको पढ़ लीजिए, आपका काम हो गया। आ, इसको आप थोड़ा बहुत भी पढ़ लेते हो तो आपको यहाँ पर कोई दिक्कत नहीं होता है। अब आते हैं यहाँ पर पेपर टू में। पेपर टू जो होता है क्षेत्रीय और जनजातीय भाषा होता है। आप सब फॉर्म भरे होंगे तो उसमें देखिएगा तो पंद्रह जो छात्र फॉर्म नहीं भरे हैं उनको भी ध्यान रखना है ये चीज, उन्हीं के लिए स्पेशली ये वीडियो है, क्योंकि इस पर तो बहुत सारे पहले वीडियो भी आप लोग को बना चुके हैं। तो अभी देखिएगा बहुत सारे अभी नए छात्रों को मौका मिला है, सीटेट छात्रों को मौका मिला है, टेट छात्रों को, और भी झारखंड के स्थानीय के लिए तो ये मौका हाथ से जाना नहीं चाहिए, तो इसके लिए हम अलग से ये सारी चीजें बना रहे हैं। तो उस पेपर टू में पंद्रह लैंग्वेज रहेगा, जैसे हिंदी रहेगा, अंग्रेजी रहेगा, उर्दू रहेगा, पंचपरगिया, नागपुरी, खोरठा, बांग्ला, ये सब मिलाकर पंद्रह लैंग्वेज रहता है। उसमें से आपको एक कोई लैंग्वेज सिलेक्ट करना है। जैसे कि पेपर टू में आप, सॉरी पेपर वन में आपको ध्यान रखना है कि मातृभाषा आपको सिलेक्ट करना है। तो क्या पेपर टू में भी ऐसा कोई है रूल कि हमको पंद्रह में से यही लैंग्वेज लेना है? तो ऐसा कोई रूल नहीं है। पंद्रह में से जो भी आपको लैंग्वेज बेस्ट लगे कि हम ये लैंग्वेज अच्छा से पढ़ के अच्छा उत्तर दे सकते हैं और अच्छा अंक ला सकते हैं, वही रखिए। कोई यहाँ पर पेपर टू के लिए कोई रूल नहीं है। आप किस डिस्ट्रिक्ट में अप्लाई कर रहे हैं वो भी यहाँ पर, क्योंकि ये देखिएगा तो ये डिस्ट्रिक्ट लेवल का वैकेंसी है, तो बहुत सारे छात्र अपना दिमाग लगाते हैं क्या इस डिस्ट्रिक्ट में ये ये पहले नियम था कि डिस्ट्रिक्ट के आधार पर ही आपको भाषा का चयन करना पड़ता है, तो अब ये नियम नहीं है। अब ये राजकीय पंद्रह भाषा बना दिया गया, ये राजकीय है भाषा, राज्य स्तर में आप ये भाषा पंद्रह में से कोई भी एक लेकर आप एग्जाम दे सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। इससे सौ प्रश्न रहेगा, सौ अंक का, ये भी दो घंटे की परीक्षा होगी। इसमें बहुत सारे छात्र ये पूछेंगे सर कि इसका सिलेबस, तो इसका सिलेबस आयोग ने दिया हुआ है। यहाँ पर देखिए लिखा हुआ है कि पेपर टू का पाठ्यक्रम जो है परिशिष्ट ट्वेल्व पर आधारित है। आपको एडवर्टाइजमेंट आपको हम दिखाएंगे, जो पिछला एडवर्टाइजमेंट था उसी में ये सिलेबस सारा पंद्रह लैंग्वेज का दिया हुआ है। ध्यान रखिएगा ये ट्वेल्व है, थर्टीन में सिक्स टू एट के पेपर टू का सिलेबस दिया हुआ है और ट्वेल्व में जो है वन टू फाइव के पंद्रह विषयों का, पंद्रह लैंग्वेज का सिलेबस दिया हुआ है। ध्यान रखिएगा उस चीज को। अब आते हैं मेन हम लोग पेपर थ्री में।
पेपर थ्री जो होगा ये 200 अंकों की परीक्षा होगी, 200 प्रश्न रहेंगे और तीन घंटे की ये परीक्षा ली जाएगी। ध्यान रखिएगा ये एक ही दिन में परीक्षा होगा, तीन दो पाँच दो सात, सात घंटे की परीक्षा एक ही दिन में होगी, जो तीन पाली में ली जाएगी एक दिन में। अब देखिए पेपर थ्री में 200 प्रश्न कहाँ से पूछे जाएंगे, कोई ये एक सब्जेक्ट नहीं रहेगा इसमें, बल्कि इसमें तीन सब्जेक्ट रहेगा। पहला रहेगा आपका सामान्य ज्ञान समसामयिकी, पचास प्रश्न इससे। अभी सामान्य ज्ञान समसामयिकी क्या क्या पढ़ना है आगे अभी थोड़ी देर बाद देखेंगे। दूसरा रहेगा सामाजिक विज्ञान, जिससे पचहत्तर प्रश्न रहेगा, इसका भी क्या सिलेबस होगा आगे हम लोग देखेंगे। विज्ञान एवं गणित रहेगा, जिससे कि पचहत्तर प्रश्न रहेगा, सबको जोड़ दीजिएगा तो ये 200 प्रश्न रहेगा। अब फाइनल मेरिट लिस्ट चाहिए पेपर टू और पेपर थ्री के आधार पर, मतलब कि 100 अंक इधर और 200 इधर, तो 300 अंकों पर फाइनल मेरिट लिस्ट बनेगा। तो रिजल्ट जो जारी होगा, कट ऑफ जो बनेगा ये 300 अंकों पर कट ऑफ बनेगा और इसमें आप जितना ज़्यादा अंक लाइएगा वही आप पर लागू होगा और कट ऑफ के आधार पर आपका सिलेक्शन हुआ या नहीं हुआ ये डिपेंड करेगा। तो ये कंप्लीट सिलेबस हो गया। पेपर वन का सिलेबस हमने बता दिया क्या रहेगा, इसमें मुख्य रूप से जो व्याकरण और पैसेज वगैरह होते हैं। पेपर टू का तो सिलेबस आयोग ने अपने एडवर्टाइजमेंट में दिया हुआ है, वहीं से देखकर आपको पढ़ना है और इसके अलावा कुछ नहीं पढ़ना है। पेपर थ्री के आप सिलेबस में आते हैं। सबसे पहले सामान्य ज्ञान समसामयिकी का और उसके बाद सामाजिक विज्ञान और विज्ञान एवं गणित का। उससे पहले लेकिन कुछ पॉइंट यहाँ पर ध्यान रखिएगा। जैसे पेपर वन में हमने आपको बताया थर्टी परसेंट लाना अनिवार्य है, अगर उसमें थर्टी परसेंट नहीं आता है तो बाकी का पेपर आपका चेक भी नहीं किया जाएगा। इस एक और नियम यहाँ पर है कि जो भी इसमें पेपर थ्री है, क्योंकि इसमें मुख्य रूप से पेपर थ्री ही मेरा मेन फोकस होगा आप सभी का, क्योंकि 200 प्रश्न इतने सारे टॉपिक, तो जो भी इसमें प्रश्न रहेंगे, जैसे सामान्य ज्ञान समसामयिकी का इसका सिलेबस डिटेल में दिया हुआ है, उसी को पढ़ना है आपको। सामाजिक विज्ञान और विज्ञान और गणित का सिलेबस नहीं दिया हुआ है। इसमें कहा गया है कि जो भी इसमें प्रश्न पूछा जाएगा पेपर थ्री के खंड टू और खंड थ्री में, पेपर थ्री के खंड टू, खंड टू सामाजिक विज्ञान और विज्ञान गणित, जैसे कि आप एनसीईआरटी अगर देखे होंगे सिक्स टू ट्वेल्थ लेवल तक, तो इसमें मैथ का बुक देखते हैं, साइंस का बुक देखते हैं, हिस्ट्री का बुक देखते हैं, पॉलिटी का, जियोग्राफी का, तो हर किसी का बुक अपना अपना स्टैंडर्ड बनाया गया है और उसका अपना एक टॉपिक होता है। तो वही चीज़ यहाँ पर लिखा गया है कि जो सामाजिक विज्ञान, जिसमें कि आपका हिस्ट्री, पॉलिटी, जियोग्राफी और इकोनॉमिक्स मुख्य रूप से चार आएंगे, और मैथ और साइंस, इन सब का सिलेबस टेन प्लस टू स्तरीय होगा, जो जैक के द्वारा अनुमोदित पाठ्यक्रम है। एनसीईआरटी के बेस्ड पर ही जैक जो है पाठ्यक्रम तैयार करती है झारखंड के विभिन्न स्कूलों के लिए, वन टू ट्वेल्थ के लिए। तो उसी के आधार पर जो है टेन प्लस टू स्तरीय जो है प्रश्न आपसे पूछा जाएगा, ये अपेक्षा आपसे की जाती है, वही चीज यहाँ पर किया गया है। क्लियर है? यहाँ पर भी वही चीज मेंशन किया गया था न्यू रूल में। अब इसमें देखिएगा तो पेपर थ्री में एक सामान्य ज्ञान समसामयिकी था, इसमें क्या क्या पढ़ना है, तो सामान्य ज्ञान समसामयिकी में सबसे पहले सामान्य अध्ययन।
तो पेपर थ्री के खंड वन में सामान्य ज्ञान जीके एंड करंट अफेयर्स, इसमें क्या क्या पढ़ना है? तो सबसे पहले आपका जीएस सामान्य अध्ययन, सामान्य अध्ययन में भी क्या क्या, तो इतिहास, भूगोल, संविधान, वही नागरिक शास्त्र वगैरह, पॉलिटी सेक्शन और अर्थव्यवस्था, अर्थशास्त्र, ये टॉपिक पढ़ने हैं। दूसरा यहाँ पर झारखंड जीके, तीसरा मैथ्स, चौथा जो है इसमें रीजनिंग, पांचवा जो है इसमें कंप्यूटर, और छठा जो इसमें है वो जनरल साइंस होगा। जनरल साइंस में फिजिक्स, केमिस्ट्री और बायो ये रहेगा। इसी के आधार पर जो है आपका एग्जाम होगा, ये जीके और करंट अफेयर्स का। ये पहला सेक्शन है जिसमें ये सब पढ़ने हैं हम लोग को। मतलब कि इसका जो सिलेबस बनाया गया है, जनरल आपसे जो जनरल नॉलेज का जो कॉन्सेप्ट होता है वही, करंट अफेयर्स तो इसमें शामिल होगा ही, करंट अफेयर्स तो पढ़ना ही है सारा, झारखंड इंक्लूडिंग वो सारा रहेगा। ये आपका हो गया। अब इसमें बोलिएगा सर कि जो सामाजिक विज्ञान और सामाजिक विज्ञान का, तो सामाजिक विज्ञान का भी सिलेबस वही है, जैसे हिस्ट्री, पॉलिटी, ज्योग्राफी और इकोनॉमिक्स, ये जैक के द्वारा जो अनुमोदित पाठ्यक्रम है टेन प्लस टू लेवल का, उस तरह के प्रश्न पूछे जाएंगे। साइंस और मैथ में भी वही चीज रहेगा, जैक के द्वारा जो अनुमोदित पाठ्यक्रम है टेन प्लस टू के स्तर का, वो पढ़ना है हम लोग को। एनसीईआरटी बेस्ड ये सब आपको पढ़ना है। इसके लिए अलग से सिलेबस है और पेपर टू के लिए भी अलग से सिलेबस है। ये मातृभाषा तो जैक के द्वारा जो अनुमोदित पाठ्यक्रम है, अब बहुत सारे छात्र इसमें कंफ्यूज करते हैं जैक द्वारा अनुमोदित, तो जैसे कि हमने बताया कि जैसे हिस्ट्री पढ़ना है तो हिस्ट्री का एनसीईआरटी अपना आता है, एसटी या जैक का, एनसीईआरटी या जैक का, तो वो आपको पढ़ना होगा, तो उसके आधार पर बेस्ड सारी चीज़ें पढ़नी होती हैं। आजकल तो मार्केट में इसका सब समरी आ गया, जितना भी एनसीईआरटी आता है वो सबका समरी आ गया, उतना भी पढ़ लेते हैं तो आपके लिए बहुत ही ज़्यादा पर्याप्त है, उतना ही बहुत सारे स्टूडेंट नहीं कर पाता है। क्लियर है? तो ये सारी चीज़ें, तो पेपर वन का, पेपर टू का, पेपर थ्री का क्या सिलेबस रहेगा हम सारे डिस्कस कर चुके हैं। जो पहले से छात्र पढ़ाई कर रहे हैं तो उनको तो क्लियर हो गया होगा कि इस सिलेबस में कोई चेंज नहीं हुआ है। बहुत सारे छात्र अब इसमें पूछेंगे सर कि जो न्यू रूल आया था उसमें हमने देखा था कि एक सीडीपी शामिल हुआ है, चाइल्ड डेवलपमेंट पेडागोगी, तो क्या इसमें ये लागू नहीं? तो इस तरह की नियुक्ति पर जो छब्बीस हजार की नियुक्ति है उसमें ये लागू नहीं है, क्योंकि अगर लागू होता तो जेएसएससी जो न्यू एडवर्टाइजमेंट जारी की थी उसमें जारी देती, लेकिन वो दिया नहीं गया है, तो मतलब इसमें लागू नहीं है। वो अलग तरह के एग्जामिनेशन होते हैं स्पेशल टाइप के, उस पर वो सिर्फ लागू होगा।
तो ये सारी चीज़ें हमने यहाँ पर डिस्कस कर दिया है। न्यू पैटर्न वगैरह, जो क्वालिफिकेशन रहेगा, कौन कौन छात्र फॉर्म भर सकते हैं, लेवल जिस लेवल में पास किए उस लेवल में आपको किस तरह से फॉर्म भरना है, उन सभी पर हमने विस्तार से ये वीडियो हमने पूरा बनाया हुआ है। I hope इसमें आपको किसी में कहीं पर भी कोई डाउट नहीं होगा। सिलेबस में हमने सारा चीज़ डिस्कस कर दिया है। तो फाइनली आज का जो सेशन यहाँ पर वो कंप्लीट होता है। अब इसके आगे बहुत सारे छात्र जो है सिक्स टू एट के लिए अप्लाई करेंगे, तो उसमें आप मैथ एंड साइंस के लिए या COMMERCE के लिए या फिर SST के लिए या फिर आप भाषा शिक्षा के लिए अप्लाई करेंगे, तो इसके हम लोग अलग से वीडियो बनाएंगे और उसमें हमने आपको बताएंगे सारा। इसमें टोटल चार पेपर होता है। तो आज का सेशन हम लोग यहीं पर एंड करते हैं और फाइनली लास्ट में इंपॉर्टेंट डिस्कशन जो है आपका क्लास से संबंधित है कि अभी अप टू 2300 तक डिस्काउंट मिल रहा है। वन टू फाइव के लिए मात्र जो है सत्रह सौ रुपया और सिक्स टू एट में कोई भी आप ज्वाइन करते हैं तो मात्र पाँच हज़ार दो सौ रुपया में आपको संपूर्ण तैयारी कराई जाएगी। इसमें लैंग्वेज पेपर शामिल नहीं होता है, लैंग्वेज चूंकि पंद्रह पंद्रह लैंग्वेज इसमें होता है तो लैंग्वेज थोड़ा अलग से हम लोग रखते हैं, उसका लॉन्च भी हम लोग दे देते हैं तो आपका बहुत सारे छात्र का कवर हो जाता है। इसमें आपको लाइव क्लास हो गया, रिकॉर्डिंग, NOTES, टेस्ट, सारी चीज़ें आपको उपलब्ध होती है। ऑफलाइन क्लास के जैसे आपको घर बैठे ही संपूर्ण तैयारी होगा, हर चीज़ें आपको सिलेबस के अकॉर्डिंग मिलेगा, जिससे कि आप अच्छे से अच्छे अंक प्राप्त कर सकते हैं। बस आपको कंटिन्यूटी, पेशेंस और हार्ड वर्किंग स्मार्ट तरीके से करते हुए आगे बढ़ते रहना है, आपका रिजल्ट हंड्रेड परसेंट श्योर है। इसमें आपको जो भी चीज़ें मिलेगी हमारे एप्लीकेशन पर, स्वरूप लर्निंग ऐप, जिसे गूगल प्ले स्टोर से डाउनलोड करना है, इसका लिंक भी डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है, वहां इस पर डालकर आप कोर्सेज ज्वाइन कर सकते हैं। या फिर सीधे आप व्हाट्सअप कर दीजिए seven double zero four five seven nine seven eight zero पर अपना नाम लिखकर और जिस कोर्स को आपको ज्वाइन करना है कोर्स का नाम लिखकर व्हाट्सअप कर दीजिएगा इस नंबर पर। आपको वहां पर पेमेंट का लिंक फ़ोन पे, गूगल पे या फिर अन्य माध्यम से पेमेंट कर सकते हैं। और उसके बाद जो है आप वहां पर पेमेंट करके स्क्रीनशॉट भेज दीजिए, उसके बाद क्लास आपका तुरंत स्टार्ट हो जाएगा। इसमें आपको हर चीज़ें फैसिलिटी मिलेगी। लाइव के साथ हम लोग पहले के बैचेस के रिकॉर्डिंग भी दे देते हैं कि आपका लाइव भी चल रहा है, लाइव का फिर रिकॉर्डिंग मिलेगा और पहले के बैचेस जो है कंप्लीट हो चुके हैं वो भी आप देखते रहिए, ताकि आप एग्जाम तक अच्छे से हर चीज़ें कंप्लीट कर सके और वो भी समय पर, ताकि आपका रिजल्ट हंड्रेड परसेंट इस बार सुनिश्चित हो जाए। और जो भी छात्र जैसे कि वन टू फाइव में सिर्फ सामान्य ज्ञान समसामयिकी ज्वाइन करना चाहते हैं या फिर सिक्स टू एट के लिए सामान्य ज्ञान समसामयिकी, ये भी एक महत्वपूर्ण टॉपिक है। तो इसके लिए मात्र जो है छः सौ निन्यानवे रुपये आपको पड़ेगा, पंद्रह सौ की जगह ये पंद्रह सौ का फीस, लेकिन अभी छः सौ निन्यानवे रुपये आपको पड़ रहा है। इसमें सामान्य ज्ञान समसामयिकी के जैसा कि अभी हम बता रहे थे कि आपको कंप्लीट पेपर थ्री या पेपर वन और टू नहीं करना है, सिर्फ सामान्य ज्ञान समसामयिकी करना है, तो छः सौ निन्यानवे में आप इस कोर्स को ज्वाइन कर सकते हैं। अभी सिक्स टू एट के छात्र भी इसको ज्वाइन कर सकते हैं। ज्वाइन करने का प्रोसेस सेम है। वन टू फाइव के लिए जैसा कि हमने बताया मात्र जो है सत्रह सौ रुपया अभी वन थाउजेंड सेवन हंड्रेड आपको पड़ेगा।
तो आज का सेशन हम लोग यहीं पर इन करते हैं। कि अगर कोई डाउट होगा तो कमेंट करके हमें ज़रूर बताइएगा और जल्द से जल्द कोर्सेज ज्वाइन कर लीजिए। और ये पैटर्न जो तैयारी करने का है कंटिन्यूटी कंटिन्यूटी बेसिस पर आप आप जारी रखें, जिससे कि आप एग्जाम तक सही से आप अपने कोर्सेज को पूरा कर सके, प्रैक्टिस कर सके और रिजल्ट आपका हंड्रेड परसेंट हो सके। तो आज का सेशन यहीं पर एंड करते हैं, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you everyone.